आप सारे लोग मेरे श्रोता बंधुओं, आशा करती हूँ इस वीकेंड्स में, इस वीकेंड में, वीकेंड्स नहीं, वीकेंड में आप लोग थोड़ा सा आराम कर लिए हो, थोड़ा सा काम भी कर लिए हो और अभी सोने की तैयारी भी करने जा रहे हो, है ना? तो चलिए अरेबियन नाइट्स के मतलब बच्चों के लिए जो अरेबियन नाइट्स की जो कहानियाँ हैं, जो मैं पिछले हफ़्ते से पढ़ना शुरू की हूँ, उसका अगला कहानी उस, उसी किताब से हम अगली कहानी पढ़ लेते हैं। तो हम पढ़ रहे हैं छोटोदेर आरब रजनी इस किताब से, यानी कि बच्चों की आरब्य रजनी, अरेबियन नाइट्स। और इस किताब के लेखक है, जितना मुझे समझ में आया है, Anjan Ghosh Anjan Ghosh. और इस किताब के प्रकाशक हैं श्रीमती लीला सरकार। इसके जो तस्वीर बनाए हैं वो है शैलेश पाल, संपादना किए हैं श्री सुजीत कुमार नाग। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की जो कहानी है वो है सिंदबाद नाविकेर कहानी, सिंदबाद द सेलर, है ना? हम लोग ये नाम बहुत सुने हैं, तो चलो जान लेते हैं सिंदबाद द सेलर क्या कहते हैं, है ना? ओके, सिंदबाद नाविकेर कहानी मतलब सिंदबाद नाविक की जहाजी, जहाजी बोलते हो राइट? तो Sindhbaad Jahajii की कहानी, जहाजी के कहानी, जहाजी का कहानी, राइट? तब खलीफा हारून अल रानीदेर क्या बोले, राज्यकाल था। बगदाद नगर में हिंदबाद नाम के एक गरीब आ, माल बहने ढोने वाला आ, कुली बोल सकते हो, कुली रहते रहता था। एक दिन दोपहर को एक बहुत ही भारी सा सामान वो कहीं से कहीं लेके जा रहा था और उसको लेके जाने के वजह से वो इतना थक गया कि वो अपना होश खो बैठा। जब उसका होश फिर वापस आया तो वो सही में बोलो तो वो एकदम कांप रहा था, ऐसा हो गया था। तो ऐसे ही हालत में उसको एक बहुत बड़ा सा मकान दिखा दिखा तो वो दिखा तो वो उसी के छांव में जाकर बैठ गया थोड़ी देर के लिए, थोड़ा सा विश्राम करने के लिए। कुछ देर वहां पर बैठने के बाद वो देखा कि उस घर का, उस मकान का, मकान के अंदर से ना बहुत सुंदर सा सुगंध निकल रहा है और बहुत ही सुंदर सा गाने मतलब सुर भी निकल रहा था, उस मतलब आ रहा आ रही थी वहां से। तो उसको थोड़ा जानने की इच्छा हुई तो हुआ तो हिंदबाद उस दरवा उस मकान के दरवाजे में जाकर थोड़ा ताक झांक करने लग गया। तो वो जो मकान था, सुंदर से मकान, पूरा मार्बल से बने पड़ी थी, वाइट मार्बल से।
और बहुत सुंदर सा फवारा भी था अच्छा लग रहा था उसको देखकर। तो वो एक प्रहरी को, एक पहरेदार को पूछा, ये किसका घर है? कौन है इसका मालिक? तो पहरेदार बोले, तुम बगदाद के नहीं हो लगता है। तो तब हिंदबाद बोले, अरे नहीं, इसी शहर में मेरा पूरा जीवन ही बीत गया है, बोल सकते हो। तो पहरेदार बोले, हैं? तुम विख्यात जहाजी सिंदबाद को नहीं जानती हो क्या? ये उनके ही घर है, इनका ही, उनका ही मकान है। तो हिंदबाद वैसे लोगों के मुँह से सुना तो था, बातों से सुना, जानता तो था कि भाई सिंदबाद एक जहाजी है जो बहुत ही धन और संपत्ति के मालिक है। अब वो जब अपने आँखों से देख पाया इतना बड़ा मकान, इतना बड़ा मतलब इतना कुछ है तो वो अपने सर पे मतलब अपना सर पीटने लग गया और बोलने लगा कि अरे अल्लाह के दुनिया में कोई विचार है या नहीं? कोई देखो हिंदबाद मैं और इस नाविक का जो मतलब जहाजी का जो नाम है सिंदबाद, दोनों का नाम बिल्कुल लगभग लगभग सेम है, है ना? एक ही प्रकार के हैं, लेकिन देखो हम दोनों का अवस्था देखो, मतलब आसमान और ज़मीन का फ़र्क है हम दोनों में। मैं अपना दो दो वक्त की रोटी रोज, रोटी ही जुगाड़ नहीं कर पाता हूँ और ये तो मतलब अनंत संपत्ति के ऊपर बैठे हुए हैं और पैसों को जैसे धूल की तरह उड़ा रहे हैं। हिंदबाद ऐसे जब दुख कर रहा था, अपना रोना रो रहा था, तो एक नौकर अंदर से आकर कहने लगा, सुनो, हमारे जो मालिक है ना, वो तुम्हें बुला रहे हैं, तुम आओ तो भाई हमारे साथ एक बार। ये बात सुनते ही हिंदबाद तो डर गया। वो सोचने लगा अब क्या होने वाला है, क्या मुसीबत आन पड़ आएगा मेरे ऊपर, क्या पता, ज़रूर मेरी बातें सारे वो सुने हैं, इसीलिए वो मुझे दंड देने के लिए बुला रहे हैं। तो वो वो थोड़ा ऐसे झिझक रहा था ये देखकर जो नौकर है बोले, अरे दोस्त डरो मत, हमारे जो मालिक है वो बहुत ही अच्छे इंसान हैं, तुम्हें डरने की कोई बात नहीं। तो वो जहाँ तक अंदर गया तो वो देखा कि पाँच और बहुत ही अच्छे लोग बैठे हुए हैं, बहुत ही सम्मानीय व्यक्ति व्यक्ति बैठे हुए हैं और उनमें सबसे जो बीच में जो सबसे जो प्रधान व्यक्ति है उनका तो सारे दाढ़ी मूछ बाल सारे सफ़ेद हो चुका है। और हिंदबाद उनको दे, देखते ही वो समझ गया कि यही है वो नामचीन Sindhbaad Jahajii, है ना? तो सिंदबाद बोले, अरे कोई डरने की बात नहीं है, यहाँ पर आओ, बैठो और खान खाना पीना शुरू करो, थोड़ा शांत हो जाओ खान पान के बाद। तो खान पान की सिंदबाद हँसते हुए बोले, अरे तुम्हारा नाम तो बहुत अच्छा है, मेरे नाम से मिलता जुलता है है ना? तो थोड़ी देर पहले तुम क्या बोल रहे थे? फिर से बोलो, मुझे सुनने की इच्छा है। तो हिंदवाद तो भाई कांपने लग गया, वो बोले, जनाब हम दोपहर के धूप में माल ढो रहे थे तो इसीलिए मेरे दिमाग का कोई ठीक ठिकाना नहीं था तो क्या मैं मुँह मुँह से निकल गया। तो सिंदबाद उसको अभयदान किए और बोले, अरे नहीं नहीं, इसलिए मैं नहीं बोल रही हूँ। बोल, नहीं बोल रहा हूँ, तुम्हें मैं कोई दोष भी नहीं दे रहा हूँ। तुम्हारा जो अभी परिस्थिति है ना, उसमें अगर कोई भी आता है तो उसके मुँह से ऐसे ही निकलेगा। यही स्वाभाविक है। लेकिन दोस्त, तुम बहुत ही गलत सोच रहे हो, पता है? ये जो अभी शान, शौकत, इतना आराम तुम देख रहे हो ना, इसके लिए मुझे बहुत भयंकर वाला परिश्रम करना पड़ा था। चलो मैं आज तुम्हें वही कहानी सुनाता हूँ। ये बोलकर सिंदबाद अपने वाणिज्य के, अपने जो मतलब विभिन्न जगह पे जाके वो जब बिज़नेस किया था, वाणिज्य किया था, उसका कहानी, उन सारे कहानियों को बोलना शुरू किए। तो बच्चों, आज हम सिंदबाद the seller का पहला जो वाणिज्य यात्रा है है ना, वो हम सुन लेंगे। तो शुरू करें। बगदाद के सबसे नामचीन एक विख्यात धनी थे अब्दुल रशीद। मैं उनका ही बेटा हूँ। पिताजी के मौत के बाद उनके जो पूरा सारा जो धन संपत्ति है वो मेरे हाथ में आके गिरा। <laughs> मैं पाई, मैं, मैंने पाया। तब उम्र बहुत ही कम था तो इसीलिए उस समय जो होता है, जहाँ तक मैं, मेरे हाथ में आया, मैं इतना मतलब ठाट भाट बाट के साथ रहने लगा कि कुछ ही दिन में आधा तो उड़ ही गया। तो तब अचानक से मुझे होश आया कि भाई ये मैं क्या कर रहा हूँ? तो तो फिर मैं क्या किया कि जो संपत्ति मुझे पिताजी से मिला था उसका तो आधा तो नष्ट कर दिया मैंने तो बाकी आधा मैंने बेच दिया। और जो पैसा मुझे मिला उससे मैंने एक जहाज़ में चढ़ के व्यवसाय करने के लिए निकल पड़ा। थोड़े दिन बाद वो जहाज़ ना एक द्वीप के पास जाकर रुका। तो सारे लोग सोचे ठीक है चलो देखते हैं। तो अचानक से वो द्वीप जो है ना अचानक से बहुत भयंकर तरीके से हिलना शुरू कर दिया। तो सारे लोग अबाक होकर देखे भैया वो द्वीप तो है नहीं, वो एक वेल है, तिमी है। तो जो वेल है तो सारे लोग जैसे तैसे अपने प्राण बचाते हुए भाग के तो जो जहाज़ है उसमें चढ़ बैठे, लेकिन मैं नहीं चढ़ पाया। क्योंकि तब तक वो जो वेल है ना, वो जो तीमी है वो डूब गया था। तो जैसे तैसे मुझे एक लकड़ी का टुकड़ा मिला, मैं उसको पकड़ते हुए, तैरते हुए एक द्वीप के उपकूल में मतलब एकदम किनारे मतलब क्या बोले, सी बीच में जाके मैं पहुँचा तो तब तो चारों तरफ़ बहुत ही धूप था। मैं धीरे धीरे कैसे कैसे वहाँ पर जो भी पेड़ पौधे थे, वहाँ से जो भी फल, जो भी जल मुझे मिला, उससे ही मैं अपना जो भूख और प्यास मिटाया। तो दूसरे दिन वहीं पर उस द्वीप में ही एक पहाड़ था तो मैं उसके तरफ़ जाने लगा तो मैं देखा कि एक बहुत ही सुंदर सी मादी घो मतलब बहुत ही सुंदर सी घोड़ी पेड़ के साथ बंधा हुआ है और चारों तरफ़ और कोई है नहीं। मैं जहाँ तक उसके तरफ़ बढ़ने लगा तो पहाड़ के उस तरफ़ से ही ना थोड़ा सा फुसुर फुसुर सुनाई पड़ा और मतलब मुझे ऐसे सुनाई पड़ा कि कोई जैसे बोल रहा है कि कौन हो कौन हो तुम? उधर से हट के आओ आओ। तो मैं अबाक होकर इधर उधर देखते हुए मैं जहाँ तक उस तरफ़ देखा तो मैं देखी कि उस पहाड़ के नीचे एक गुफा है, वहाँ पर ना एक आदमी वहाँ से ही निकल के आ रहा है मेरे तरफ़। तो वो आदमी मुझसे पूछा तो मैंने सारा मेरा परिचय उसको दिया तो फिर वो मुझे मेरा हाथ पकड़कर उस गुफा में लेके गया। तो मैं देखा, मैंने देखा कि उसके तरह और कुछ लोग वहाँ पर बैठा, बैठे हुए हैं और मैं जब उन लोगों से पूछा कि भाई आप लोग कौन हो तो तब वो लोग मुझे बताया कि यहाँ का जो सुल्तान सिराज है वो उन लोगों का का क्या बोलते हैं वो लोग शोहिश शोहिश मतलब जो लोग घोड़ों का देखभाल करते हैं। तो हर साल एक बार करके सुल्तान अपने जो घोड़ी है उसको लेके यहाँ पर आते हैं और सिंधु घोटोक मतलब सिंधु घोटोक का मतलब सही में होता है <laughs> सील सील नहीं सी I think I am telling you the wrong बस सिंधु घोटोक मतलब घोड़ा नहीं होता sea horse is different Sindhu घोटोक मतलब सील माछ। सील जो होता है ना, समुद्री एक मछली हो, मछली भी नहीं I will show you the picture some sometimes तो वैसा कुछ है, लेकिन यहाँ पर ये अनुवाद के हिसाब से मुझे जो लगता है कि उस द्वीप में जो घोड़ा होता है ना, उनसे उसका मीटिंग करवाने के लिए वो लोग लेके आते थे। और फिर जब वो घोड़ी जब प्रेग्नेंट हो जाते थे, हो जाती थी तो फिर वो लोग अपने जगह पे फिर वापस आ जाते थे। तो सिंदबाद उन लोगों के साथ वहाँ पर ही विश्राम किए। दूसरे दिन घोटों मतलब घोड़ी के साथ वो लोग अपने राजधानी वापस आ गए। तो सिंदबाद भी उन सिराज के साथ वहाँ पर पहुँच गए। तो सुल्तान सिराज तो पहले जब सिंदबाद का जो भी परिचय है, जब वो जाने तो बहुत खुश हुए। अपने महल में ही महल के मतलब वहाँ पर ही रहने की व्यवस्था भी कर दिए। तो वो वहाँ पर कुछ दिनों तक रुके। फिर एक दिन हुआ क्या कि समुंदर के किनारे वो खड़े थे मतलब सिंदबाद खड़ा था। तो वो देखे कि एक जहाज़ है जो आके समुंदर के किनारे अपना अब भीड़ गया तो वहाँ और फिर डॉक किया और फिर वहाँ से खूब सारे सामान नीचे उतार रहे थे। तो कुछ सामानों के ऊपर सिंदबाद अपना नाम देखे और उनको समझ में आ गया कि ये उनका ही जहाज़ है। फिर वो कंफर्म हुए, उनको पता चला कि ठीक वही जहाज़ है। जब उन्होंने देखा कि जो कैप्टन है उस जहाज़ के, है ना, वो वही है। तो जहाज़ के कैप्टन के साथ वो मिले और मिलने के बाद जब क्या आ, आ, कैप्टन को सब कुछ पता चला वो भी खुशी खुशी उनको उनके सारे सामान उनको समझा दिए। तो सिंदबाद के जो भी सामान थे उसमें से सबसे जो मूल्यवान जो कुछ सामान थे वो सुल्तान को मतलब सिराज को वो उपहार दिए और वो खोए हुए चीज़ों की वापसी मतलब फिर से मिलने की खुशखबरी भी सुल्तान को बोलकर बोले कि अब मुझे जाने के लिए इजाज़त दीजिए। तो जाने के समय सुल्तान बहुत सारे धन संपत्ति उनको उपहार के तौर पे दे दिए मतलब सिंदबाद को सिराज ने उपहार दिए। तो बहुत खुश होकर सिंदबाद फिर से अपने देश उसी जहाज़ में चढ़कर वापस आ गए। इस कहानी को खत्म करके सिंदबाद बोले, आज मैं तो अपनी अपने लाइफ के, अपने ज़िंदगी के पहला जो यात्रा था, वाणिज्य यात्रा यात्रा था, उसका कहानी मैंने बोला तुम लोगों को। कल फिर से आप लोग क्या बोले, फिर से आप लोग कृपा करके आए। मैं अपनी द्वितीय जो वाणिज्य यात्रा है उसकी भी कहानी मैं आप लोगों को सुनाना चाहता हूँ। तो इसके बाद वो हिंदबाद को सौ मोहर देकर बोले, दोस्त कल फिर से आना। तो बच्चों, इसके बाद क्या होता है हम जान लेंगे अगले कहानी में। तब तक के लिए सारे लोग अच्छे से रहना, पढ़ना है ना। <laughs> टाटा।